हाय फ्रेंड, आज हम करने वाले हैं तवे की ऐसी सफाई जो जितना भी कार्बन जमा हो जाता है हमारे तवे के ऊपर, बहुत ज़्यादा कालक जम जाती है, उसे हम आज क्लीन करने वाले हैं बहुत ज़्यादा आसान तरीके से। तो देख सकते हो कितना ज़्यादा इसके ऊपर से कार्बन निकला है और ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है, इससे कैंसर तक होता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देख सकते हो ये मेरा तवा बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, आजू बाजू इसके बहुत ही ज़्यादा कालक जम चुकी है, कार्बन जम चुका है। जब भी हम रोटी वगैरह बनाते हैं, तेल हम घी यूज़ करते हैं, वो सारा घी तेल यहाँ पे डिपॉजिट हो जाता है, उसकी वजह से हमारा तवा पूरा ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है, उसके ऊपर आपको रख देना है तवा। और यहाँ पे हम सिर्फ एक चीज़ का ही यूज़ करने वाले हैं, वो है नमक। नमक आपको जहाँ जहाँ आपको क्लीन करना है, जहाँ जहाँ पे कार्बन जमा है, वहाँ वहाँ पे आपको नमक डाल देना है ऐसे ही, और उसे अच्छी तरीके से आपको फैला लेना है। कोई भी आपको कलची वगैरह से इसे फैला लेना है। देखिए फ्रेंड, ऐसे ही आपको इसे स्प्रेड कर लेना है। ये बहुत अच्छी तरीके से सारी गंदगी निकालता है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा तरीका, इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए इसे आपको जहाँ जहाँ पे आपने नमक लगाया है वो वाला एरिया आपको गर्म कर लेना है। यहाँ पे मैं बीच में क्लीन नहीं करूँगी, आपके साथ वो शेयर करूँगी मैं कितना ये क्लीन हुआ है। तो चलिए मैं आजू बाजू का एरिया है उसे ही मैं पहले गर्म कर लेती हूँ। और बहुत आसान तरीके से ये कार्बन को निकाल देता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और ज़्यादा मेहनत भी आपको नहीं करनी पड़ती है। आपको अगर कोई वीडियो चाहिए, किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, मैं उसे ज़रूर बनाऊंगी। तो देख सकते हो थोड़ा थोड़ा यहाँ पे गर्म होने लगा है। जैसे जैसे ये गर्म होगा नमक हमारा थोड़ा सा अलग कलर हो जाएगा उसका। तो देख सकते हो ऐसे ही आपको गर्म कर लेना है, एक दो तीन मिनट इसे आपको गर्म कर लेना है। और जैसे ही अच्छी तरीके से गर्म हो जाता है सारा कार्बन अपने आप ही छोड़ने लगता है। और जैसे जैसे आप नमक के ऊपर रगड़ोगे, देखिए ऐसी वाली कोई भी आपको कलची वगैरह ले लेनी है और ऐसे ही इसे रगड़ते रहना है और बहुत आसान तरीके से हो भी जाता है। देख सकते हो कितनी ज़्यादा यहाँ पे कार्बन निकल रही है। तो धीरे धीरे करके आपको ऐसे ही रगड़ते रहना है और बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से कार्बन को छोड़ देता है। बिल्कुल भी आपको ज़्यादा स्क्रबर नहीं करना पड़ता। तो चलिए मैं सारे तवे को ऐसे ही कर लेती हूँ। आप देख सकते हो मैंने बिल्कुल भी इसे कट नहीं किया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने सारा कार्बन निकाल दिया है। ऐसे ही आपको निकाल लेना है। जो तवे के किनारे होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, उसके ऊपर से भी आसानी से कार्बन निकाल देता है। तो देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पे हमारा कार्बन निकला है। ये तरीका आप भी ज़रूर यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छा तरीका है और ज़्यादा टाइम भी ये नहीं लगता। तो चलिए ऐसे ही मैं इसे निकाल लेती हूँ सारे ही तवे से।
तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे कितनी ज़्यादा कार्बन निकली है, बहुत ही गंदा था हमारा तवा। देख सकते हो आप कार्बन को एक प्लेट में मैं यहाँ पे डाल देती हूँ और इसे आगे का प्रोसेस हम अभी स्टार्ट करते हैं। तो देखिए कितनी ज़्यादा यहाँ पे कार्बन निकली है, वो सारी कार्बन हमारे पेट में जाने वाली थी और उससे बहुत ज़्यादा बीमारियाँ होती है। अभी भी हमारा तवा बहुत ज़्यादा गर्म है, तो यहाँ पे अगर कार्बन थोड़ी बहुत रह गई है तो उसे आप ऐसे ही ऐसे ही खुरच के आप निकाल सकते हो, आसानी से ये निकल जाएगी। तो देखिए कितनी ज़्यादा यहाँ पे और कार्बन निकली है। तो यहाँ पे मैं सारी ही कार्बन ऐसे ही निकाल लूँगी, जो थोड़ी बहुत बची है उसे आपको यहाँ पे निकाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड, सारी ही कार्बन यहाँ से निकल चुकी है। बीच में मैंने इसे गर्म नहीं किया था तो बीच में मैं इसको क्लीन नहीं करूँगी। तो यहाँ पे देखिए कितनी ज़्यादा यहाँ पे कार्बन हमारी निकल चुकी है। थोड़ा सा ऊपर से आपको जो भी आप लिक्विड यूज़ करते हो बर्तन वगैरह क्लीन करने के लिए, उसे आपको डाल देना है। तो देख सकते हो तवा हमारा अभी भी गर्म है। कोई भी आपको यहाँ पे स्क्रबर ले लेना है, उसे अच्छी तरीके से आपको रगड़ लेना है। हाथों से भी मैंने यहाँ पे रगड़ा था, थोड़ा सा यहाँ पे मैंने कलची का भी यूज़ किया था क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पे तवा हमारा। तो ऐसे ही आपको स्क्रबर कर लेना है अच्छी तरीके से ही। थोड़ा सा पानी भी आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे। तो देख सकते हो मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड किया था। ऐसे ही आपको सारे तवे को क्लीन कर लेना है और फिर इसे अच्छी तरीके से धो लेना है। जिस तवे को आप फेंकने वाले थे वो पुराना आपका तवा बहुत अच्छी तरीके से चमक चुका है, बहुत अच्छी इसकी क्लीनिंग भी हो चुकी है। तो अगर ये वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं आपके लिए लाती रहूँगी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज़। मेरे चैनल पे और भी वीडियोज़ है, आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हो।